Amazing facts about Taj Mahal आज की वीडियो का हमारा यह टॉपिक है। प्यार की निशानी के रूप में प्रसिद्ध ताजमहल का निर्माण मुगल शासक शाहजहां ने अपनी बेगम Mumtaj mahal की याद में बनवाया था। ताजमहल को देखने दुनिया भर से लोग भारत आते हैं और इसकी सुंदरता को देखकर हैरान भी रह जाते हैं। ताजमहल का इतिहास, ताज की कहानी, ताज के बनने से संबंधित कई ऐसी रोचक बातें हैं जिन्हें बहुत कम लोग जानते हैं। तो आज की वीडियो के माध्यम से हम आपको ताजमहल से जुड़ी ऐसी रोचक बातें बताने जा रहे हैं जिन्हें शायद आप ना तो जानते हों या फिर बहुत कम लोग जानते होंगे और जानकर आपको हैरानी होगी। तो साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और लोग भी ताजमहल के बारे में अमेजिंग जो फैक्ट्स हैं वो जान सकें। साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फैक्ट नंबर वन, कहानियों के अनुसार शाहजहां एक ऐसी इमारत बनवाना चाहते थे जिसमें कोई गलती ना हो, लेकिन Mumtaj mahal की मज़ार के ठीक ऊपर छत पर एक छेद है। कहा जाता है कि शाहजहां द्वारा मजदूरों के हाथ कटाने काटने की बात सुनकर एक कारीगर ने जानबूझकर यह छेद किया ताकि ताज दोषहीन ना रह सके। फैक्ट नंबर दो, यमुना नहीं होती तो ताज नहीं होता। हाँ दोस्तों, सही सुना आपने। कहा जाता है कि ताजमहल की नींव, जो नींव है, आबूनुस और महोगनी की लकड़ियों से रखी गई है, जिन्हें मजबूत बने रहने के लिए नमी की आवश्यकता होती है। यमुना नदी से नींव की लकड़ियों को नमी मिलती रहती है, इसीलिए ताजमहल इतनी मजबूती से खड़ा है और यदि यमुना नदी नहीं होती तो शायद ताजमहल भी वहां नहीं होता। फैक्ट नंबर तीन, नौ साल पहले सात अजूबों में शामिल हुआ ताज। हाँ दोस्तों, सही सुना आपने कि हम बचपन से ही सुनते आ रहे हैं कि ताजमहल दुनिया के सात अजूबों में से एक है, लेकिन ऐसा नहीं है।
पहले यह सात अजूबों में से एक नहीं था। ताजमहल को जुलाई 2007 में ही दुनिया के सात नए अजूबों में शामिल किया गया है दोस्तों। फैक्ट नंबर चार, तीन बार बिका ताजमहल। हाँ दोस्तों, सही सुना आपने कि ताजमहल भी बिक चुका है। यस, बिहार के सिवान के रहने वाले ठग नटवर लाल ने ताजमहल को तीन बार बेचा था। उसने लाल किले को भी दो बार बेचा और राष्ट्रपति भवन को भी एक बार बेचा। भारत के सबसे बड़े ठग के रूप में जाने जाता है नटवर लाल को आखिरी बार उन्नीस सौ छियानवे में नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर देखा गया था। तब वह तीन बार पुलिस को चकमा देकर भाग निकलने में सफल हुआ था। फैक्ट नंबर पाँच, ताजमहल को 28 तरह के कीमती पत्थरों से सजाया गया था जो कई देशों से लाए गए थे। इन कीमती पत्थरों को अंग्रेजों ने निकाल लिया और अपने साथ ले गए। फैक्ट नंबर छः, क्या आप यह जानते हैं कि ताजमहल शाहजहां ताजमहल जैसी ही एक काली इमारत बनाना चाहता था जहां से वह ताजमहल की खूबसूरती को देख सके, परंतु उसके पुत्र औरंगजेब ने उसे कैद कर लिया और उसका यह सपना सपना ही रह गया। फैक्ट नंबर सात, शाहजहां ने नहीं बनाया था ताज। ताजमहल को लेकर सबसे बड़ा रहस्य यही है कि इसे शाहजहां के द्वारा नहीं बनाया गया था। ये अजीब बात सुनने को मिल रही है। हाँ दोस्तों, सही बात है। एक पुस्तक the true story of Taj Mahal के अनुसार इस स्थान पर शिव मंदिर हुआ करता था, जिसे आगरा में रहने वाले राजपूतों के द्वारा बनाया गया था। कहा जाता है कि युद्ध में राजपूत शाहजहां से हारे और उन्होंने यह मंदिर तोड़वा के ताजमहल का वहां पे निर्माण करवा दिया। गौरतलब है कि इस रहस्य का वर्णन किताब में है और सरकारी फाइलों में ऐसा कुछ नहीं मिलता। तो आज की हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ में वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ में क्या आप भी ताजमहल से जुड़ी रोचक बातें जानते हैं जो बहुत कम लोग जानते हो? कमेंट में शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। तब तक के लिए अलविदा। अगली ऐसी ही रोचक वीडियो हम आपके लिए जल्दी ही लेकर आएंगे।